यहाँ ही मैंने लिए हैं 10 से 12 उबले हुए आलू। जितना आपको aloo tikki बनानी हो आप उसी हिसाब से आलू ले सकते हैं। अब इन आलूओं को हमें क्या करना है, मैश करना है। ध्यान रखिएगा, आलूओं को आपको कद्दूकस बिल्कुल भी नहीं करना है। यदि आपके पास में मैशर नहीं है तो आप हाथ से भी कर सकते हो। ध्यान रखिएगा, ज़्यादा बड़े बड़े टुकड़े नहीं होने चाहिए। तो आलूओं को हम इस तरीके से मैश करके तैयार कर लेंगे। और आलू गर्म भी नहीं होने चाहिए। अगर वो गर्म है तो आप इसे नॉर्मल टेम्परेचर पर कर लेना या फिर थोड़ी देर के लिए आप उसे फ्रिज में रख देना। आलू हमने कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम आलू एक अलग प्लेट में निकालेंगे थोड़े से, जिसमें से हम aloo tikki के अंदर की एक फिलिंग तैयार करेंगे। तो यहीं हमने थोड़े से आलू ले लिए हैं, ज़्यादा आपको नहीं लेने हैं। और सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये जो बाकी आलू है ना, इसमें हम मिलाएंगे कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर एक बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट्स है इस aloo tikki को बनाने में। ये आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। इसे कॉर्नफ्लावर भी बोलते हैं और इसे अरारोट भी बोलते हैं। तो यहाँ ये मैं इसे लूँगी चार बड़े चम्मच भर के। कम पड़ता है तो आप और भी ले सकते हैं। कॉर्नफ्लावर थोड़ा ज़्यादा हो जाए तो वो चलेगा, लेकिन कम नहीं होना चाहिए। अब हम इसे हाथों से अच्छे से मिक्स करके देखेंगे। ये चिपचिपा नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा ड्राई बनकर तैयार होता है। तो हमने इसे इस तरीके से तैयार कर लिया है। आपने देखा होगा जो aloo tikki वाले रहते हैं वो इस तरीके से एक चीज़ तैयार करके रखते हैं। तो आलूओं को कॉर्नफ्लावर लगा कर ही रखते हैं, आपको इसमें कुछ नहीं मिलाना है। और जो बाकी आलू हमने अलग निकाल के रखे थे उसमें मिलाएंगे लाल मिर्च पाउडर, यहाँ हमने लिया है आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, नमक लेंगे स्वाद अनुसार। इसी के साथ में आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो ये तैयार हो गई है हमारी aloo tikki की मसाले की फिलिंग। कई जगह अलग-अलग मिलता है, कई जगह प्लेन भी बनाया जाता है, कई जगह मटर की फिलिंग होती है और चने की दाल की फिलिंग भी होती है। तो यह दोनों चीज़ें तैयार हो गई हैं। हाथों पर हम ऑयल लगा लेंगे और ये वाला पोर्शन हम ले लेंगे। ये आपको लेना है एक मीडियम आलू जितना, और इसके अंदर हम भरेंगे थोड़ा सा आलू का मसाला। ये इस तरीके से, ये आपको ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा-थोड़ा लेना होता है। और हाथों में यदि आप ऑयल लगाकर काम करेंगे ना तो हाथों पर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और इसे हम बंद कर देंगे। तो यहाँ ये हमारी एक टिक्की बनकर तैयार हो जाएगी। इसी तरीके से हम और भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पहला हमारा तैयार हो गया है, इसे एक प्लेट में रख लेते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको ये बनाकर रखना पड़ता है, आप इसे सेक नहीं सकते, आप इसे डायरेक्ट तवे पर डाल के भी सेक सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको एक और बना के दिखा देती हूँ। इस तरीके से आपको लेना है। ये प्लेन आलू आपको ज़्यादा लेने हैं और जो मसाला आलू है वो कम लेना है।
ये रख देते हैं बीच में और फिर हम इसे आराम से बंद कर देंगे। बहुत ज़्यादा आपको प्रेस करने की ज़रूरत नहीं होती है और ऐसा भी नहीं कि आपको बिल्कुल गोल ही इसको बनाना है। इसे हल्का सा बस बंद कर देना है और ये बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे और अब मैं इसे सही कर भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ ही मैंने तवा लिया है, आप चाहें तो पैन ले सकते हैं, चाहें तो कढ़ाई भी ले सकते हैं। तवे पर हम डालेंगे ऑयल। ऑयल यहाँ पर जाएगा पाँच से छः चम्मच और इतने में ही आपकी दस से बारह aloo tikki बनकर तैयार हो जाएँगी। तो ऑयल को अच्छे से तवे पर हम फैला लेते हैं और इसको आपको अभी गर्म होने देना है। तो इतना गर्म होने देना है कि इसमें से हल्का हल्का धुआँ निकलना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि आपको नॉनस्टिक तवा लेना है, आप लोहे का तवा भी ले सकते हैं। यदि आपके पास बड़ा तवा है वो भी चलेगा, छोटा तवा है वो भी चलेगा, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है, लोहे के तवे पर आप पहले पराठे सेक लेना, तब आप काम करना, तो वो चिपकेगा नहीं। ऑयल हमारा गर्म हो गया है, हमने ये टिक्की इस पर डाल दी है। अभी जब तक ये नीचे से ब्राउन नहीं हो जाती है तब तक आप इसको पलटना नहीं। और इस वक्त फ्लेम है मीडियम टू हाई। अभी हम इसे थोड़ा थोड़ा सा सेक कर रखेंगे, जैसे स्ट्रीट पर होता है ना, थोड़ा थोड़ा सा वो सेक कर रख लेते हैं तो वो काम जल्दी हो जाता है, वरना आप एक बार में भी कर सकते हो। आप स्टार्टिंग में मीडियम टू हाई फ्लेम रखना अगर आप एक बार में कर रहे हो तो, और फिर फ्लेम को मीडियम टू लो रखना इसको क्रिस्पी करने के लिए। अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सेक कर साइड में रख लेंगे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि दोबारा हम इसको कैसे सेकते हैं। तो आप देखेंगे नीचे से भी इसका हल्का सा ब्राउन कलर हो गया है। पलट कर हम इसे एक साइड में इस तरीके से लगाते जाएंगे। ध्यान रखना है फ्लेम स्टार्टिंग में मीडियम टू हाई ही होनी चाहिए, क्योंकि यदि आप इसे लो फ्लेम पर रखेंगे या मीडियम फ्लेम पर रखेंगे ना, ये उबला हुआ आलू रहता है ना, अगर आप इसे हाई फ्लेम पर सेकेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। तो, तो यहाँ ये हम हाफ हाफ सेक कर रखते जाएंगे और ये हमारी टिक्कियाँ हो रही हैं। तब तक यहाँ पर हम इसकी मटर तैयार कर लेते हैं। तो मटर मैंने भिगो के रखी थी रात भर के लिए। फिर इसमें एक पिंच सोडा और स्वाद अनुसार नमक डाल के इसको एक सीटी में उबाल कर तैयार कर लिया है। है हमने लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ में इसमें जाएगा गरम मसाला, भुना हुआ जीरा पाउडर और आमचूर पाउडर, चाट मसाला, नमक काला डाला है हमने, सफ़ेद उबालते वक्त डाल दिया था। अब इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। देखिए मैंने इसमें चाट मसाला डाला है, आप चाहें तो इसमें चाट मसाला की जगह पर सिर्फ आमचूर पाउडर ही रहने दे सकते हैं या फिर थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो यहाँ ये हमारे aloo tikki वाले जो मटर रहते हैं ना, वो तैयार हो गए हैं।
आप इसका कलर और इसका टेक्सचर देख सकते हैं, सेम वही है जैसा कि स्ट्रीट पर aloo tikki साथ में जो मटर वाले छोले मिलते हैं ना वैसा। हरी चटनी हमारी बनकर तैयार है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। और ये है आमचूर पाउडर की इंस्टेंट बनी हुई खट्टी मीठी चटनी, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। यहाँ एक मसाला तैयार करेंगे। यहाँ पर हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर और इसमें जाएगा भुना हुआ जीरा पाउडर। भुना हुआ जीरा पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा। चाट मसाला, यहाँ पे लिया है हमने काला नमक, सफ़ेद नमक, दोनों थोड़ा थोड़ा लेना है और मिला लेते हैं इसे। तो यहाँ हमारा मसाला भी तैयार हो गया है जिसे हम aloo tikki पर डालेंगे। ये मसाला आप दही भल्ला चाट के लिए भी या फिर कटोरी चाट, राज कचौड़ी चाट, किसी के लिए बनाकर रख सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो ये aloo tikki को हमने हाफ फ्राई कर लिया था, अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो अब हमने कर लिया है फ्लेम को मीडियम, और मीडियम फ्लेम पर हम यहाँ aloo tikki को पलट पलट कर दोनों साइड से अच्छा क्रिस्पी गोल्डन फ्राई करेंगे। बहुत ही क्रिस्पी बनती है, बहुत ही टेस्टी aloo tikki बनकर तैयार होती है। जो कहते हैं ना मार्केट वाला टेस्ट जो आता है, सेम वही आएगा। प्रोसेस यही रखना, क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ आप इसके ऊपर का बेस देख सकते हैं, ये साइड तो सिक गया है, नीचे साइड से सिकने देते हैं। और ऐसा नहीं है आपको एक बार में एक ही aloo tikki सेकनी है, जितना आपके पास जगह हो हिसाब से दो या तीन या चार भी एक साथ आप सेक सकते हैं। तो चेक कर लेते हैं ये वाली aloo tikki हमारी सिकी है या नहीं। तो ये हमारी अभी थोड़ी सी रह गई है, अब ये सिक कर तैयार हो गई है। तो ये दोनों साइड से अच्छा क्रिस्पी गोल्डन इसका कलर आ गया है और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है। तो इसे हम इसमें निकाल लेते हैं और इसे इस तरीके से तोड़ कर सर्व करेंगे जैसा कि मार्केट में मिलता है। इसकी जो क्रिस्पीनेस रहती है ना aloo tikki की, बहुत ही अच्छी बनती है। तो ये इसके ऊपर डाल देते हैं हम हमारे मटर वाले छोले। यदि आपके पास में मटर वाले छोले नहीं है ना, कोई नहीं, आप इसमें दही सौंठ चटनी से काम चला सकती हैं। यह है हमारा चाट वाला दही, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और ये है हमारी हरी वाली चटनी, साथ में है आमचूर पाउडर से बनी हुई खट्टी मीठी चटनी। इसे आप एक साल तक आराम से स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब होती ही नहीं है। ये रहा इसके ऊपर मसाला, थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल देते हैं इसके ऊपर। और अब सबसे लास्ट में इसके ऊपर हम डालेंगे फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्ची। यदि आपको पसंद है तो आप अदरक भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं लिया है। तो यही तैयार हो गई है हमारी स्ट्रीट स्टाइल aloo tikki की चाट बनकर। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत बहुत पसंद आएगी। आपको इसका टेस्ट बिल्कुल बाज़ार की aloo tikki जैसा आएगा। और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इसी तरह की रेसिपी को आगे देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
बनाने के बाद में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.